Subscribe now and press the bell icon.
दोस्तों नमस्कार। जैसा कि आज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर मेरे पास एक घर का नक्शा बना हुआ है, जिसका साइज़ है दोस्तों 45 फीट और 50 फीट। इस डिज़ाइन को बनाने में मुझे काफ़ी टाइम लगा है और एक काफ़ी अच्छा डिज़ाइन बना है। अगर आप भी ऐसा डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। बिल्कुल 45 बाई 50 फीट एरिया के अंदर आप काफ़ी अच्छी बिल्डिंग बना पाएँगे। तो दोस्तों इस घर के अंदर या इस मकान के कहें या बिल्डिंग के कहें, अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या फैसिलिटीज है, रूम कैसे कैसे हैं, किचन कहाँ है, बाथरूम टॉयलेट कहाँ, वो आपको मैं अभी वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आपने अब हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो हमारे द्वारा डाले जाने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगा और जिससे कि आपको पता चलता रहेगा हर टाइम कि हमने कौन सा वीडियो अभी डाला है और क्या क्या नया डिजाइन आया है। तो चलिए शुरू करते हैं डिजाइन के बारे में बात करते हुए। यहाँ पे देखिए मैंने ये दो ऊपर और नीचे दो ही फ्लोर बनाए हैं यहाँ पे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको नीचे से ग्राउंड फ्लोर पे दिखा देता हूँ क्या क्या। यहाँ पे देखिए फ्रंट में मैं आपको दिखाता हूँ कार पार्किंग है। यहाँ से हमारा मेन एंट्रेंस होगा और यह हमारा जो फर्स्ट में है ये ये वाला, ये दोस्तों ड्राइंग रूम यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी जो सीढ़ियाँ हैं देखिए यहाँ से ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ हो जाएगी और सीढ़ियों के नीचे साइड में से एक जगह बची है जो थोड़ी सी, थोड़ा सा गैप देखिए यहाँ पे देखिए विंडोज लगा सकते हैं आप बाहर के लिए, जो हमारा कार पार्किंग या गैरेज कह सकते हैं इसको। यहाँ से डायरेक्टली विंडो लगा सकते हैं और उसके बाद यहाँ से टॉयलेट बाथरूम हमारा आप यहाँ से बना सकते हैं। साथ ही साथ मैंने चार फीट जगह यहाँ पे ओपन छोड़ दी है बाहर से वेंटिलेशन के लिए, हवा के लिए। यहाँ से खाली जगह बाहर से दिखाऊंगा मैं आपको। उसके बाद यहाँ पे फ्रंट में हमारे पास दोस्तों यहाँ पे किचन है हमारी और यहाँ से हमारा सिंक लग जाएगा। उसके बाद किचन के साथ लगता है आपका एक स्टोर रूम हो जाएगा। इनका साइज भी मैं अभी बताऊंगा आपको कितने बाई कितना साइज है इसका। और यहाँ पे दोस्तों पीछे जो दो बेडरूम हो गए और एक आगे आपका गेस्ट रूम हो गया। अब इनके साइज के बारे में बात करते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पे जो फ्रंट कार पार्किंग है वो 10 बाई 12 साइज है, यहाँ पे जो गाड़ी खड़ी है। उसके बाद जो गेस्ट रूम है हमारा, इसका साइज है 12 बाई 12 यहाँ पे। और जो किचन है दोस्तों उसका 10 बाई 8 का साइज है। स्टोर का साइज है 8 बाई 8 का, आठ गुणा आठ का। और यहाँ पे जो है वो रूम का साइज जो इसकी चौड़ाई है वो 12 फीट है और लंबाई इस साइड जो है वो 14 फीट है दोस्तों। और यहाँ पे जो हमारा टॉयलेट और बाथरूम कंबाइन है, इसका साइज है दोस्तों 5 फीट चौड़ाई है और 8 फीट इनकी लंबाई है दोनों की। उसके बाद 4 फीट का यहाँ पे गैप है वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे। और जो सीढ़ियाँ हैं चार चार फीट चौड़ी सीढ़ियाँ हमारी, या साढ़े तीन फीट भी आप कर सकते हैं इसको। उसके बाद 12 फीट का हमारे पास जो ये हमारा डाइनिंग एरिया कह सकते हैं इसको आप, ये बच गया है।
लगभग 36 या सैंतीस, अड़तीस फीट में आपका जो लंबाई में हो जाएगा। आप एक दो फीट कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ से आपका मेन एंट्रेंस होगा दोस्तों। उसके बाद में मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ से चलिए मैं आपको बता रहा था बाहर से वेंटिलेशन का क्या रहेगा, क्योंकि मैंने देखिए ओपन बनाया तो आप इस साइड भी यहाँ पे विंडोज़ लगा सकते हैं और यहाँ से वेंटिलेशन के लिए जो ग्रिल या जालीदार खिड़की है या दरवाज़ा आप लगा सकते हैं। यहाँ स्टाइलिंग के लिए आप वाल जो दीवार रखना चाहें तो भी कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं रखना चाहें तो भी कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद जो इसके ऊपर जो है डिज़ाइन वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ऊपर का जो फ्लोर है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे ऊपर के फ्लोर में दोस्तों यहाँ पे क्या क्या देखिए, एक मैंने रूम ऊपर बनाया है यहाँ पे जो लास्ट कॉर्नर में है, पीछे की साइड सीढ़ियों से बिल्कुल सटे हुए, यहाँ से सीढ़ियाँ ऊपर आके यहाँ से आप डायरेक्ट जा, जा सकते हैं। यहाँ पे कम या ज़्यादा ये जगह स्पेस है जो कम ज़्यादा कर सकते हैं सीढ़ियों के बाद। उसके बाद यहाँ पे आपका कंबाइन जो है एक टॉयलेट बाथरूम हो जाएगा, अगर आप सेपरेट करना चाहें वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक जो आपका लॉन्ग रूम है, आप इसको यूज कर सकते हैं स्टडी रूम और भी गैस जैसे भी चाहें उसको आप यूज कर सकते हैं बाहर से बिल्कुल। और ये आपका बिल्कुल ओपन एरिया रहेगा। यहाँ पे देखिए आपकी बालकनी, आप आ सकते हैं बालकनी में। यहाँ पे ये जो यहाँ पे ग्लासेस लगे, लगे हुए हैं, यहाँ पे शीशे लगा सकते हैं आप। यहाँ पे कुछ देखिए आगे नहीं है कुछ भी, यहाँ बिल्कुल आप सामने फ्रंट से जो है यहाँ पे आ सकते हैं आपकी बालकनी में, और यहाँ भी यहाँ से आ सकते हैं। ये जो दोनों यहाँ पे जो साइड में मैं दिखा रहा हूँ ये शीशे जो है ये बिल्कुल बंद है, आपके जो ग्लासेस है डोर है ये खुल जो है खुलने वाले नहीं, फिक्स्ड है। और ये जो डोर यहाँ पे है ये खुलने वाले, यहाँ पे बालकनी का आप आनंद ले सकते हैं। अब नेक्स्ट मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से लेवल थ्री पे। यहाँ पे देखिए थ्री पे मैंने जो ऊपर जो डिजाइन बनाया है इसका, यहाँ से देखिए ऊपर बिल्कुल खुला सा रखा है ताकि स्टाइल थोड़ा सा स्टाइलिश भी लगे। उसके बाद चलिए हम बात करते हैं हमारी रूफ। देखिए छत इस तरीके की आप लगा सकते हैं और स्टाइल देना चाहें, ग्रिल वगैरह लगाना चाहें वो आप लगा सकते हैं दोस्तों। और नेक्स्ट जो फाइनल हमारा है, जो ये दो पिलर हैं इनके ऊपर भी हमने जो एक डिजाइन बनाया है कि ये थोड़ा सा आप इसको भी आप स्टाइल में लगा के बना सकते हैं। इसका जो हाइट है इसकी कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था हमारा जो 45 गुना पचास फीट एरिया में ओपन हाउस। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोज़ को लाइक करें।